Hello friends, welcome back to my channel Deep classes. आज के वीडियो का हमारा टॉपिक है डिप्टी कलेक्टरी कहानी के शिल्प पर टिप्पणी लिखिए। आज के वीडियो में हम इस क्वेश्चन के आंसर को जानेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच सके। साथ ही एमएचडी से रिलेटेड सभी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। डिप्टी कलेक्ट्री सादगी के सरल शिल्प में अभिव्यक्त कहानी है, जो अपने कथ्य का सरलीकरण नहीं करती। आदर्श और रुमानियत से विरक्त भावों को आधुनिक भावबोध का लक्षण माना जाता है और यही कारण है कि नई कहानी के हर अगले दौर के लेखक अपने से पुरानी पीढ़ी के लेखकों को रुमान और आदर्श से ग्रस्त बताकर खुद अधिक आधुनिक होने के दावों को प्रशस्त करते रहते हैं। कई आलोचकों और लेखकों ने अमरकांत की तीनों सर्वश्रेष्ठ कहानियों को रुमानी भावबोध की कहानी का दर्जा दिया है। उनका मानना है कि उनके रचना के संवेदन व्यापार में तह दर तह उपस्थित वैचारिक परिप्रेक्ष्य है और तल में निहित विश्लेषण की भावात्मकता रचना की प्रभावात्मक अन्विति में उपस्थित है। अमरकांत को इसी कारण प्रेमचंद की परंपरा का अगला चरण माना जाता है। उनकी भाषा में अनेक स्थलों, अनेक स्थानों पर भी प्रेमचंद की भाषा का पुट दृष्टिगत होता है, जैसे कि डिप्टी कलेक्टरी में ही कहानी की शुरुआत में बेटे के प्रति बाबू शकलदीप सिंह के क्रोधमय विस्फोट की भाषा कि इस गारंटी की ही क्या है कि इस दफे बाबू साहब ले ही लिए जाएँगे। मामूली एजी ऑफिस की क्लर्की में तो पूछे नहीं गए।
डिप्टी कलेक्टरी में कौन पूछेगा? आप में क्या खूबी है साहब कि आप डिप्टी कलेक्टर हो ही जाएँगे। थर्ड क्लास बीए आप हैं, चौबीसों घंटे मटर गश्ती आप करते हैं, दिन रात सिगरेट आप फूकते हैं। आप में कौन से सुखार्प के पर लगे हैं जनाब? बड़े बड़े बह गए, गधा पूछे कितना पानी, फिर करम करम की बात होती है। भाई समझ लो, तुम्हारे कर्म में नौकरी लिखी ही नहीं। अरे हाँ, सभी कुकुर काशी ही संवरेंगे तो हंडिया कौन चाटेगा? डिप्टी कलक्टरी डिप्टी कलक्टरी। सच पूछो तो डिप्टी कलक्टरी नाम से ही मुझे घृणा हो गई है। नकारने से प्रारंभ होकर डिप्टी कलक्टरी कहानी कदम दर कदम बढ़ाते हुए एक स्वीकार्यता पर होता है, जिसमें पिता कहानी और पुत्र के संबंध में अतीत और भविष्य के संबंध का अर्थ आरोपित करती है और जटिल विकास को शिल्प के सहज रूप में सहज भाव से उपस्थित कर देती है। इसी के साथ आज का हमारा वीडियो यहीं ख़त्म होता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.